हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका devotion institute में। आज हमारा पांचवा सेशन है grammar का। बहुत सारे बच्चों को एडजेक्टिव एडवर्ब में बहुत दिक्कत रहती है। आप ये छोटा सा सेशन अगर देखोगे तो आपकी सारी प्रॉब्लम, सारे डाउट एकदम क्लियर हो जाएंगे। अगर आपने पहले 4 सेशंस नहीं देखे हैं तो कार्ड पर क्लिक करें, और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब करें, फिर हम शुरू करते हैं। तो क्या फर्क होता है एडजेक्टिव में और एडवर्ब में? सिर्फ डेफिनेशन के हिसाब से अगर हम जाएं तो एडजेक्टिव्स क्या करते हैं? एडजेक्टिव्स नाउन और प्रोनाउन के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देते हैं। क्या बोला मैंने? एडजेक्टिव्स जो होते हैं वो नाउन और प्रोनाउन के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देते हैं। अभी छोटी डेफिनेशन लें एडवर्ब्स की, तो एडवर्ब्स क्या करते हैं? वर्ब्स के बारे में, एडजेक्टिव्स के बारे में और एडवर्ब्स के बारे में, इन तीन के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आपको देते हैं। बेसिकली आप इसको इस तरीके से याद कर सकते हो कि अगर नाउन और या प्रोनाउन की एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है तो वो एडजेक्टिव देगा, और नाउन प्रोनाउन छोड़ के बाकी किसी भी चीज की एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है तो वो आपको एडवर्ब देगा। अभी मैं आपसे क्या चाहता हूं, देखो आप ये समझो, मेरे बताने से आप नहीं सीखोगे, आपके करने से आप सीखोगे। इसीलिए अभी आपके सामने ये 5 सेंटेंसेस लिखे हुए हैं या 5 फ्रेजेस लिखे हुए हैं, बेटर वर्ड का यूज करें तो इन पांचों में आप पता लगाओ कौन सा नाउन है, कौन सा एडजेक्टिव है, कौन सा एडवर्ब है, क्या लग रहा है आपको, है ना। मैं आपको 1 मिनट का समय दे रहा हूं, आप इनमें से पता लगाइए। जो आपको समझ में आए, जैसे समझ में आए, आप बस इनको देखिए और इनमें से आपको कौन सा एडजेक्टिव लग रहा है और कौन सा एडवर्ब लग रहा है वो देखो। पहला अ गुड बॉय, फिर अ वेरी गुड बॉय, फिर अ टॉल हैंडसम बॉय, फिर a very tall handsome boy, a smartly dressed boy. अगर आपको समय और चाहिए तो आप वीडियो को पॉज करके थोड़ा सा देख सकते हैं, मैं करवाता हूं। अगर आप यहां पर देखेंगे तो बॉय जो है वो नाउन है। बॉय, मेरे को आप बॉय कह सकते हो, तो बॉय किसी का नाम है, एक कॉमन नाउन है बॉय, और ए जो है वो एक आर्टिकल है। जरा गौर फरमाएं, 3 आर्टिकल्स होते हैं, ये आपने सुनी रखा होगा। 3 आर्टिकल्स होते हैं, ए, एन और द. ये 3 आर्टिकल्स की विशेषता क्या होती है कि ये नाउन के लिए आते हैं। क्या बोल रहा हूं मैं? ये नाउन के लिए आते हैं।
ये नाउन के आगे लगते हैं ऐसा जरूरी नहीं है, पर ये आते नाउन के लिए हैं। अगर इनके बाद थोड़ी दूर पर भी अगर कोई नाउन नहीं है तो इनका लगाना गलत है। तो एक्चुअल में ये जो ए है ये इस बॉय के लिए आया है, क्योंकि लड़का, कितना लड़के, एक लड़का, तो वो एक बताने के लिए ए लगाया है हमने, है ना। वन लगाते तो भी वही मतलब था, ए लगा दिया तो भी वही मतलब है। अब ये जो गुड है, ये गुड यहां पर बॉय के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे रहा है आपको कि ये लड़का कैसा है, अच्छा लड़का है जी। अच्छा लड़का है तो अच्छा होना लड़के के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है, तो गुड बॉय के बारे में एक एडजेक्टिव का काम कर रहा है, क्योंकि एडजेक्टिव्स क्या करते हैं, नाउन या प्रोनाउन के बारे में आपको एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देते हैं। यस, सेकंड पे आओ, ए क्या हो जाएगा, अगेन आर्टिकल, और बॉय क्या हो जाएगा, अगेन नाउन। ये आर्टिकल किसके लिए आ रहा है, इस बॉय नाउन के लिए आ रहा है। के लिए वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है। गुड कौन है, अच्छा क्या है, अच्छा लड़का है। अगर अच्छा लड़का है तो अच्छा होना लड़के के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है। बॉय एक नाउन है, नाउन के बारे में अधिक जानकारी कौन देगा आपको, एडजेक्टिव देगा। लेकिन अब ये वर्ड देखो यहां पर वेरी, वेरी क्या है, बहुत अच्छा लड़का, हिंदी में यही बोलेंगे, बहुत अच्छा लड़का। बहुत लड़का है या बहुत अच्छा है, बहुत वर्ड जो है, वेरी वर्ड जो है, वो बॉय के लिए नहीं आ रहा, वो गुड के लिए आ रहा है। क्योंकि वेरी वर्ड गुड के लिए आ रहा है तो एक एडजेक्टिव की अधिक जानकारी है। जरा यहां पर देखो, एडजेक्टिव की एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन कौन देता है हमें, एडवर्ब्स देते हैं। तो एडजेक्टिव की अधिक जानकारी एडवर्ब देंगे तो वेरी एक एडवर्ब हो जाएगा। नीचे देखो, ए आर्टिकल हो गया, बॉय नाउन हो गया। हैंडसम कौन है, हैंडसम ऑब्वियसली लड़का ही है, है ना। हैंडसम वर्ड लड़के के लिए आ रहा है, हैंडसम बॉय कह सकते हैं। तो ये हैंडसम इस लड़के के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है। अगर हैंडसम लड़के के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है तो हैंडसम एक एडजेक्टिव का काम करेगा। टॉल क्या है, लंबा और हैंडसम लड़का। अब देखो, क्या लंबा होना हैंडसम के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है या लंबा होना लड़के के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है? किसकी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है टॉल होना? अगर आप बहुत ध्यान से देखोगे तो आपको ये समझ में आएगा कि ये टॉल भी क्या है, ये भी एक्चुअल में बॉय के बारे में ही एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है। तो ये टॉल भी क्योंकि नाउन की एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है, इसीलिए ये एक एडजेक्टिव का काम करेगा।
अब धोखा क्या खाते हैं लोग, अक्सर बच्चों को क्या होता है कि एडजेक्टिव के नाउन के आगे एडजेक्टिव लगता है और एडजेक्टिव के आगे एडवर्ब लगता है, ऐसा रट्टा सा मार लेते हैं। पर ऐसा जरूरी नहीं है। मैं आपको क्या सिखाना चाह रहा हूं कि एक नाउन के लिए एक से ज्यादा एडजेक्टिव्स आ सकते हैं। क्या? एक नाउन के लिए एक से ज्यादा एडजेक्टिव्स आ सकते हैं, एक एडजेक्टिव के लिए एक से ज्यादा एडवर्ब्स आ सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप ये मत रट्टे मारो कि एडजेक्टिव के आगे एडवर्ब आएगा, आप ये देखो कि वो वर्ड किसकी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे रहा है। हाँ, इतना पक्का जरूर है, क्या बोर्ड पर ध्यान दें, थोड़ा सा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बोलने वाला हूं मैं आपको। ये पक्का जरूर है कि ए लिखा है और मैंने डैश लिखा और यहां कोई नाउन लिखा है। अगर कोई नाउन है और कोई आर्टिकल है और बीच में एक गैप है तो यहां पर क्या आ जाएगा, क्या आ सकता है? ज्यादा से ज्यादा क्या होगा इस सेंटेंस में, इस ब्लैंक में इस नाउन के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन हो सकती है, और तो कोई ऑप्शन ही नहीं है। ज्यादा से ज्यादा नाउन के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे दोगे आप, और अगर आप दोगे तो यहां पे क्या होगा, यहां पर एक एडजेक्टिव को आना ही पड़ेगा। लेकिन वहीं अगर ऐसा कुछ लिखा हुआ है कि ए लिखा हुआ है, डैश है, एक एडजेक्टिव लिखा हुआ है और फिर एक नाउन लिखा हुआ है। क्या बोला मैंने? ए लिखा हुआ है, डैश है, फिर एडजेक्टिव है, फिर नाउन है। ये जो मैं अभी आपको बता रहा हूं इसे हल्के में ना लें, एग्जाम के अंदर ये बहुत ज्यादा काम आएगा। फिल इन the blanks जितने भी आते हैं आपके एग्जाम में, उनमें ये टेक्निक अगर आप लगाओगे तो आप 2-3 क्वेश्चन तो बस देखते ही कर पाओगे, अरे ये तो एडजेक्टिव आएगा यहाँ पे लगा दो। अगर ए लगा हुआ है, डैश है, एडजेक्टिव है और नाउन है, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि ये एडजेक्टिव इस नाउन के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन बता रहा है। लेकिन अब ये डैश वाला क्या करेगा? इस डैश में एडजेक्टिव भी आ सकता है जो इस नाउन की एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन बताए, और इस डैश में एडवर्ब भी आ सकता है जो इस एडजेक्टिव की एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन बताए। जरा गौर फरमाइएगा, अगर यहां पर एडजेक्टिव आता है तो वो इस नाउन की एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन बताएगा, और अगर यहां पर एडवर्ब आता है तो वो इस एडजेक्टिव की एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन बताएगा। तो उस डैश में दोनों ही आ सकते हैं, एडजेक्टिव आएगा तो नाउन की एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन, या फिर इसको उल्टा बोलें, नाउन की एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन बतानी है तो एडजेक्टिव आएगा, और अगर एडजेक्टिव की एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन बतानी है तो एडवर्ब आएगा।
एक नाउन के लिए एक से ज्यादा एडजेक्टिव्स पॉसिबल हैं, है ना। टॉल, डार्क, हैंडसम बॉय, तो टॉल भी बॉय है, डार्क भी बॉय है, हैंडसम भी बॉय ही है। तो एक नाउन के लिए आपने दो एडजेक्टिव लगाए, ये देखो दो लगे हुए, कोई दिक्कत नहीं है, ये अलाउड है। यस, अगले पे आओ। ए आर्टिकल है, बॉय ऑब्वियसली नाउन है, हैंडसम कौन है भाई? लड़का है हैंडसम। हैंडसम होना लड़के के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है, तो हैंडसम एडजेक्टिव हो गया। टॉल कौन है? टॉल भी लड़का ही है, अभी हमने देखा ऊपर, तो टॉल भी एडजेक्टिव हो गया। वेरी क्या है? बहुत लड़का है, बहुत लड़का नहीं है, बहुत लंबा लड़का है। तो बहुत यहां पर इस एडजेक्टिव के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन हो गई। तो अगर बहुत एडजेक्टिव के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है तो बहुत अपने आप में क्या हो जाएगा? एक एडवर्ब हो जाएगा, क्योंकि वेरी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे रहा है टॉल की, और टॉल एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे रहा है बॉय की, और हैंडसम एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे रहा है बॉय की। I really hope आपको समझ में आ रहा है, ये बहुत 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 ज्यादा जरूरी है। लास्ट वाला देखते हैं। ए एक आर्टिकल है, बॉय एक नाउन है। ड्रेस्ड, ड्रेस्ड कौन है भाई? देखो नाउन के एक छोड़ के तो एडजेक्टिव एडवर्ब दोनों आ सकते हैं, पर नाउन से जस्ट पहले हमेशा अगर आर्टिकल के बाद गैप है तो एडजेक्टिव को ही आना पड़ेगा, क्योंकि नाउन है तो नाउन की एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन तो एडजेक्टिव ही देगा। तो ये वर्ड कभी भी एडवर्ब नहीं हो सकता जो नाउन से जस्ट पहले आया है। आप देख लो यहां पर गुड था, यहां पर भी गुड, हैंडसम, हैंडसम, ड्रेस्ड, ये एडजेक्टिव होना ही पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं है। तो ये हमारा एडजेक्टिव हो गया। अब ये स्मार्टली क्या है? स्मार्टली बॉय हो सकता है क्या? आप देखो ली देखते ही आपको कुछ कुछ होना चाहिए कि अरे यार ली लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है? ली किसमें आता है? ली सफिक्स है एडवर्ब्स का, तो स्मार्टली ड्रेस्ड के लिए आ रहा है। लड़का अगर होगा तो स्मार्ट होगा, स्मार्टली नहीं होगा। स्मार्टली है तो ड्रेस्ड है, एडजेक्टिव की अधिक जानकारी क्या बन जाएगा? एडवर्ब बन जाएगा। अगर आप बोर्ड को थोड़ा सा स्टडी करो तो हमने बोला एडजेक्टिव क्या करते हैं? नाउन और प्रोनाउन के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देते हैं। एडवर्ब क्या करते हैं? वर्ब, एडजेक्टिव और एडवर्ब के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देते हैं। ए है और नाउन है, सिर्फ इतना ही है, तो बीच में एडजेक्टिव ही आएगा, उसे कोई नहीं रोक सकता।
लेकिन ए है, नाउन है और बीच में एडजेक्टिव भी लगा दिया आपने, तो उसके पहले एडजेक्टिव भी आ सकता है जो नाउन के लिए आ रहा है, या एडवर्ब भी आ सकता है जो एडजेक्टिव के लिए आ रहा है। और उसको देखते कैसे हैं, इस तरीके से। यस, I really hope आपको ये समझ में आया है। नहीं समझ में आया है थोड़ा सा पीछे जाके दोबारा देख लो, ये बहुत बहुत जरूरी है, आपको ये आना ही चाहिए। जिनको समझ में आ गया है आपके लिए मेरे पास ये 3 क्वेश्चंस हैं, आप आराम से कीजिए। 1 मिनट का समय दे रहा हूं मैं आपको। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपको आराम से सॉल्व करने हैं। एक बार आपने ये 3 क्वेश्चंस ढंग से सॉल्व कर लिए, कौन सा वर्ड नाउन है, कौन सा एडजेक्टिव है, कौन सा एडवर्ब है, ये आपको पता लगाना है। इनको सॉल्व करने के बाद आपको कोई डाउट नहीं रहेगा अगर ये आपके सही होते हैं तो, है ना। 1 मिनट का समय दे रहा हूं मैं, ये आप कीजिए। इन तीनों क्वेश्चंस को आप अपनी नोटबुक में लिख लीजिए साथ में, और एक एक लाइन छोड़कर लिखिए और बीच वाली लाइन में एक एक वर्ड के नीचे लिखिए कि आपका दिल क्या कहता है कि ये वर्ड एडजेक्टिव है, ये वर्ड नाउन है, ये वर्ड एडवर्ब है, ये क्या है ये वर्ड। कुछ लोगों का हो गया होगा और कुछ का नहीं हुआ होगा, तो जिनका भी नहीं हुआ है आप वीडियो को पॉज कर लीजिए, इनको कर लीजिए और उसके बाद आप वीडियो को आगे कंटिन्यूटी में देख सकते हैं, है ना। हम स्टार्ट करते हैं, बोर्ड पर ध्यान दीजिएगा। ये ए लिखा हुआ है, ये तो आर्टिकल हो गया जी, कोई दिक्कत ही नहीं है। ये बास्केट लिखा हुआ है, बास्केट नाउन हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि बीच वाले की कहानी होगी सारी की सारी। हम पीछे से शुरू करेंगे और पीछे से शुरू करके एक एक वर्ड को पहचानेंगे कि वो क्या है। अगर आप देखोगे फ्लावर बास्केट, फ्लावर अपने आप में देखेंगे तो नाउन होता है, फूल एक नाउन होता है, it is a flower, rose is a flower कह सकते हैं।
तो फ्लावर अपने आप में तो नाउन होता है, पर यहां पर फ्लावर बास्केट है। क्या आप अगर ध्यान से देखो तो फ्लावर वैसे नाउन होता है, पर यहां पे बास्केट के बारे में अधिक जानकारी मिल रही है हमें कि वो बास्केट किस चीज की है, फ्लावर्स की बास्केट है। तो वो फ्लावर बास्केट है, तो फ्लावर बास्केट होने के लिए फ्लावर को बास्केट के लिए क्या होना पड़ेगा जी, एडजेक्टिव होना पड़ेगा। इसमें कोई और ऑप्शन नहीं है, क्योंकि नाउन से जस्ट पहले हमेशा क्या आएगा, मैंने आपको बताया एडजेक्टिव ही आएगा, चाहे कुछ भी हो जाए। इजिप्शियन, इजिप्शियन क्या है? इजिप्शियन बास्केट है या इजिप्शियन फ्लावर है? अब यहां पे थोड़ा सा गड़बड़ हो सकता है कि इजिप्शियन फ्लावर बास्केट भी हो सकती है और इजिप्शियन बास्केट भी हो सकती है, पर अगर आप इसको पूरा पढ़ेंगे, neatly placed well decorated Egyptian flower basket, तो अगर फूल इजिप्ट से आए हैं तो इजिप्शियन एडवर्ब का काम कर रहा है, अगर बास्केट इजिप्ट की है तो इजिप्शियन नाउन के लिए एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन हो गई, तो एडजेक्टिव का काम कर रहा है। हम सेफ साइड में चलते हैं, हम ऐसे ही मानेंगे कि इजिप्ट से बास्केट आई है तो ये क्या हो जाएगा, एडजेक्टिव्स हो जाएंगे। लेकिन अगर आपने ये सोचा कि इजिप्शियन फ्लावर्स की बास्केट है तो वो इजिप्शियन फ्लावर के लिए एडवर्ब बन सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। यस। डेकोरेटेड क्या है? डेकोरेटेड इजिप्शियन है? नहीं। डेकोरेटेड फ्लावर है? नहीं। डेकोरेटेड बास्केट है। बास्केट को डेकोरेट किया गया है। अगर डेकोरेटेड बास्केट के बारे में अधिक जानकारी है तो डेकोरेटेड क्या हो जाएगा अपने आप में? डेकोरेटेड एक एडजेक्टिव का काम करेगा। वेल डेकोरेटेड, ये वेल क्या है? बहुत अच्छे से। बहुत अच्छे से बास्केट है? नहीं। बहुत अच्छे से फूल है? नहीं। बहुत अच्छे से इजिप्शियन है? नहीं। बहुत अच्छे से डेकोरेटेड है। तो बहुत अच्छे से ये जो वर्ड है ये डेकोरेटेड के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है, एडजेक्टिव की एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है, तो ये अपने आप में क्या हो जाएगा, एक एडवर्ब हो जाएगा। आपने जो गुड वर्ड सुना होगा, गुड एक एडजेक्टिव होता है और इस गुड का एडवर्ब बनता है वेल, है ना। गुड एडजेक्टिव का एडवर्ब वेल बनता है। जैसे एडजेक्टिव के एडवर्ब बनाने के लिए ज्यादातर में हम पीछे ली जोड़ते हैं, तो गुड में गुडली नहीं होता, वेल होता है। प्लेस्ड, प्लेस्ड वेल है? नहीं। प्लेस्ड डेकोरेटेड नहीं। Placed Egyptian, placed flower. Placed क्या चीज है, ढंग से क्या चीज रखी हुई है? प्लेस्ड बास्केट है। अगर प्लेस्ड बास्केट है तो प्लेस्ड एक एडजेक्टिव का काम कर रहा है बास्केट के लिए, और नीटली सही तरीके से ली भी हमें संकेत दे रहा है और प्लेस्ड के बारे में अधिक जानकारी भी है, एक एडजेक्टिव की अधिक जानकारी एडवर्ब का काम करेगा।
तो नीटली एडवर्ब हो जाएगा, placed adjective, well adverb, decorated adjective, Egyptian adjective और फ्लावर भी एडजेक्टिव। एक ही बास्केट के लिए कितने सारे एडजेक्टिव्स आ सकते हैं और उन एडजेक्टिव्स के लिए बहुत सारे एडवर्ब्स भी आ सकते हैं। I hope आपको कुछ समझ में आ रहा होगा। ए यहां पर क्या है? आर्टिकल। मॉडल क्या है? नाउन। ये can could वाला मॉडल नहीं है, ये चलने वाली मॉडल है। सारी मॉडल, तो सारी पहनने वाली मॉडल है, तो मॉडल अपने आप में एक चीज है, सारी मॉडल अपने आप में कोई चीज नहीं है। सारी मॉडल होना, सारी पहनने वाली मॉडल होना, उसके बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है, तो सारी क्या हो जाएगा यहाँ पे? एक एडजेक्टिव का काम करेगा। अब देखें इंडियन, इंडियन क्या चीज है? अगेन ऊपर जैसे ही है, अगर फ्लावर इजिप्ट के थे तो इजिप्शियन एडवर्ब होता, ऐसे ही सारी तो इंडियन ही होती है, फॉरेन कौन सी सारी होगी? तो इसीलिए ये भी एज एडजेक्टिव ही देखेंगे कि मॉडल इंडियन है ना कि सारी इंडियन है। आगे देखो हार्ड वर्किंग, ये पूरा एक वर्ड के जैसे यूज होगा। हार्ड वर्किंग, हार्ड वर्किंग क्या है? इंडियन है हार्ड वर्किंग? नहीं। सारी हार्ड वर्किंग है? नहीं। मॉडल हार्ड वर्किंग है। अगर मॉडल हार्ड वर्किंग है तो मॉडल के लिए हार्ड वर्किंग क्या हो जाएगा जी? एक एडजेक्टिव का काम करेगा। गॉर्जियस, गॉर्जियस हार्ड वर्किंग है? नहीं। गॉर्जियस इंडियन है? नहीं। गॉर्जियस सारी है? नहीं। गॉर्जियस मॉडल है। और वैसे भी आप देखो ये OUS, ये ING आपको कुछ संकेत दे रहे हैं कि ये गॉर्जियस भी क्या होगा? एक एडजेक्टिव होगा, क्योंकि ये एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देगा किसकी? अगेन मॉडल की। स्मार्ट, स्मार्ट क्या है? स्मार्ट गॉर्जियस है, स्मार्ट हार्ड वर्किंग है, smart Indian, smart sari, smart model, smart model है। तो आपको ये पता चलेगा कि जैसे गॉर्जियस ने एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दी थी, वैसे ही स्मार्ट भी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे रहा है आपको मॉडल के बारे में, तो स्मार्ट भी मॉडल हो जाएगी। तो smart, gorgeous, hard working, Indian और सारी, ये पांच पांच एडजेक्टिव्स मिल रहे हैं आपको एक ही मॉडल के बारे में। तो एक नाउन के 5 एडजेक्टिव, 10 भी लगा सकते हो, कोई रोक टोक नहीं है। यस, लास्ट वाले पे आओ। एक एन क्या है? आर्टिकल। मैच क्या है? नाउन। फुटबॉल मैच, फुटबॉल वैसे तो नाउन होती है, पर यहां पर फुटबॉल होना मैच की अधिक जानकारी है कि मैच किसका है जी? फुटबॉल का है। फ्रेंडली फुटबॉल मैच, फ्रेंडली में क्या लगा हुआ है? ली लगा हुआ है, लेकिन ये ली धोखा देगा।
क्यों देगा धोखा? क्योंकि फ्रेंडली फुटबॉल है? नहीं, फ्रेंडली मैच है। मैच अगर नाउन है तो मैच का फ्रेंडली होना उसके बारे में क्या है? एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है। तो फ्रेंडली में ली होने के बावजूद आपको एडजेक्टिव बोलना पड़ेगा इसको, आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं है। प्लेड, प्लेड मतलब खेला गया था, खेला गया था फ्रेंडली, खेला गया था फुटबॉल या खेला गया था मैच। अगर खेला गया था मैच तो प्लेड भी मैच के लिए क्या हो जाएगा? एडजेक्टिव होगा, कोई और ऑप्शन नहीं है। एग्रेसिवली प्लेड, एग्रेसिवली मतलब थोड़ा ज्यादा आक्रोश में आकर, जोश में आकर खेला गया था। यहां भी ली है, लेकिन ये ली धोखा नहीं दे रहा क्योंकि एग्रेसिवली क्या किया गया था, उसे खेला गया था। एक ऐसा मैच जो खेला गया था एग्रेशन के साथ, तो एग्रेसिवली क्योंकि प्लेड के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे रहा है, इसीलिए एग्रेसिवली क्या हो जाएगा, एक एडवर्ब का काम करेगा। आप जरा देखें इनमें से आपके कौन से सही हुए हैं और कौन से गलत हुए हैं। जो गलत हुए हैं क्या आपको समझ में आया है? क्योंकि ये बहुत बहुत ज़रूरी है। अगर फिर भी कोई भी दिक्कतें आपको आती है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बहुत जल्द हम लाइव क्लासेस लेंगे डाउट क्लियरिंग की, उनमें आप पूछ सकते हैं। पर मेरे हिसाब से अगर आपने पहले वाली क्लासेस की है तो ये सब आपको समझ में आना चाहिए था। बेसिकली याद क्या करना है आपको, एडजेक्टिव क्या करता है जी? एडजेक्टिव एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देता है नाउन और प्रोनाउन की, और एडवर्ब क्या करता है जी? वर्ब, एडजेक्टिव और एडवर्ब की एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देता है। तो किसकी इंफॉर्मेशन मिल रही है, बस ये देखते जाओ और आगे बढ़ते जाओ। यस, I really hope आपको ये समझ में आया है। एक चीज का बहुत ध्यान रखना, मेरे बताने से अगर आपको समझ में आता सिर्फ, तो मैं तो कितनों का ही सिलेक्शन करवा देता। आप करोगे तो आपको समझ में आएगा। आपको करना क्या है, अगेन मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं पहले ही, आपको न्यूज़पेपर या english में कुछ भी लिखा हुआ लेना है और हर वर्ड के नीचे पेन से लिखना है कि ये नाउन है, ये एडजेक्टिव है, ये एडवर्ब है, ये आर्टिकल है, ये हेल्पिंग वर्ब, ये मेन वर्ब। ऐसे पहचानने की आधा एक घंटा कोशिश करनी है। जब 15 दिन ये काम करोगे तभी सीखोगे, नहीं तो नहीं सीख सकते, चाहे कुछ भी हो जाए। दोस्तों I hope आप ये होमवर्क जरूर करोगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। अगले वीडियो में हम इसके और आगे बढ़ेंगे, बाकी के जो पार्ट ऑफ स्पीच हमारे बाकी रह गए हैं वो जरूर से देखेंगे। आपको ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, take care.